दोस्तों कर आपको भी इंडिया और श्री लंका के बीच अब तक खेला गया पांचवे टेस्ट मैच का रुमांच पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा आज की वीडियो का लाइक टारगेट केवल 400 लाइक का है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना पिल्कुल न भूलें अपनी कातिलाना के इनबाजी से मिलकर बलटकर रख दिया पूरा मुकाबला पहले ही दस ओवर में चटकाफ हैं के साथ वेकेड और फिर जो चमतकार हुआ उसको देखकर रोहित के भी होश उडवे तो चलिए अब आपका ज्यादा समयना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों भारत और श्री लंका के बीच चार मैचे समाप्त होने के बाद जब सीरीज एक एक से बराबरी पर आखड़ी हुई तब ऐसे में पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का बाचवा और सबसे रोमान्चक मैच भारत और श्री लंका के बीच आर प्रेमदासा स्टेडियम पर केला जा रहा है और जहां चौते दिन के मुकाबले में भारतिये टीम ने आखिर कार वापसी कर डाली है जी हां दोस्तों आपको हम बता दें कि टीम इंडिया बुरी तरह भस चुकी थी लेकिन दोस्तों भारतिये बल्लेबास सरफरास खान की धाकड बल्लेबाजी के चलते श्री लंका के खिलाफ हम 265 रन का स्कोर रख पाए जो की काफी बड़ा था इसे बनाने के बाद कौन ही सोच सकता था कि श्री लंका की किरके टीम मैच में वापस भी आपाएगी दरसल दोस्तों हुआ ये कि पहले दिन जब कप्तान रोहिट चर्मा ने टॉस जीत कर बल्लेबाजी करने का फैसला चुना था तो कप्तान रोहिट चर्मा की शतकी अपारी की बदॉलत भारत ने 4-422 रन बनाये थे और फिर दोस्तों दूसरे दिन का खेल समाब धोने तक श्री लंका की टीम ने 8 विकेट के नुकसान पर 365 रन बनाकर इस मुकाबले में भारत के पास बस 57 रन की लीड चोड़ी अब दोस्तों तीसरे दिन जब भारत की टीम के बल्ले बास यशस्वी जैसवाल ने शतक बनाया और विराट कोहली भारत रिशप पंत का भी बल्ला चला तब भारत की टीम ने तीसरे मैच का मैच समाब धोने तक 360 रन की बढ़हत हासिल कर ली थी और श्री लंका की टीम दबाव में तो थी लेकिन दोस्तों भारत का इस मैदान पर लक्ष बसेगी था वो 500 रन के पार स्कोर को पहुंचाना क्योंकि दोस्तों अगर 500 के पार टारगेट मिलेगा श्री लंका को वो तब ही दबाव में आ सकते हैं यहां पर चौते दिन का मुकाबला जब शुरू हुआ तो विराट गोली और रिशप पंत ने पारी की शुरुआत की इस दोरान रिशप पंत के बल्ले से जहां चौत्तर रन निकले तो वहीं विराट गोली 58 रन बना कर आउट हुए लेकिन दोस्तों इन दोनों के आउट हो जाने के बाद सर्फरास खान ने मैदान पर आते ही कोहराम मचा कर रख दिया इस टेस्ट मैच को टी ट्वेंटी बनाते हुए वो चौकों की बारिश करते चले गए और इस दोरान भारत के लिए उन्होंने अपना अर्द श्रतक तो बस 28 गेंदों में पूरा कर लिया और देखकर बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि सर्फरास खान यहां रुकने के इरादे में है लेकिन दोस्तों रोहित शर्मा ने तो तभी मैच को रोपने का फैसला किया और ये टार्गेट उनको बिल्कुल प्रयाप लगा क्योंकि 500 पैसा ड्रण बना पाना श्री लंका के बल्लेबाजों के बसके बाद बिल्कुल भी नहीं लगती अब दोस्तों भारती गेंबाजी पर पूरी निगाहें टिकी हुई थी कि आखिरकार हमारे गेंबाज श्री लंका के दस रिकेट कितनी जल्दी स्पीड से गिरा थे अब दोस्तों श्री लंका की पारी एक बार फिर से शुरू हुई और यहां निशान मदुशंका और दिमुत करुना रतने ने पारी की शुरुआत की अब यहां दोनों बल्लेबाजों पर दारोमदार था अपनी टीम के लिए ज्यादा से ज्यादा रंच जोडने का लेकिन दोस्तों यहां पर स्कोर काफी अच्छा खासा आगे बरता चला जा रहा था श्री लंका के यह दौनों बल्लेबाज आउट होने का नाम नहीं ले रहे थे लेकिन दोस्तों तभी रोहित शर्मा ने मास्टर प्लैन खेला यहाँ पर रोईच शर्मा जानते थे कि तेज गेन बाजों को अच्छी मदद नहीं मिल रही है क्योंकि ना अब रवीचंदरन अश्विन को लेकर आया जाए और वही कुछ कर सकते हैं कारण हमा और आदे रवीचंदरन अश्विन ने पहला बड़ा जटका श्री लंका की टीम को अपने पहले योवर की पांचवी गेन पर दे डाला दरशल दोस्तों यहाँ पर हुआ था कि रवीचंदरन अश्विन ने जब निशान मदुशंका को अपनी कैरम बॉल डाली तो यहाँ वो समझ नहीं पाये कि यह गेन बाहर की तरफ कटेगी या फिर अंदर की तरफ आएगी और वो बाहर की तरफ शॉट खेलने के लिए चल बनना तैथा यहाँ पर इन दोनों बल्लेबास ने अब मिलकर स्कोर को आगे बढ़ाना शुरू किया और पचास रन की साज़दारी यहां से भी पन अपनी शुरू हो गई अब एक छोड से मौमद चमी को लचकाल के बाद रोहित शर्मा ने लगाया तो दूसरी तरफ से रवी चंद्रान अशुट अपना दबाव बना रहे थे लेकिन दोस्तों यहां पर अगले योवर में फिर फायदा मिल गया अशुट को जहां अशुट ने आउट साइड पिच की गेंद को डाल कर कहा यहां कुशल मैंडिस को अपने चाल में भसाया जो की 40 रन बनाकर इस मुकाबले में आउट हुए अब दोस्तों श्री लंका की टीम ने अपने दो विकेट कवा दिये थे श्री लंका के खिलाव बस एक ही गेंद बास अपना प्रकोब जारी करे हुए था और वो थे रवी चंदरन अशुट जिनके आगे कोई भी बल्ले बास टिक नहीं पा रहा था लेकिन दिमुत करुना रतने और एंजलो मैथ्यूज ने बिलकर यहाची साजिदारी की और दोनों बल्ले बासों ने ना सिर्फ अश्विन बल्की शमी का भी काफी डटकर सामना किया इस बीच जस्परीग बुम्रा भी खदरनाक बॉलिंग कर रहे थे लेकिन दोस्तों यहां महुम्मद शमी ने तो आज कहर पर पा रखा था अब जाकर महुम्मद शमी को पहली बड़ी सभलता मिली दूसरी पारी में जब महुम्मद शमी ने पहले तो 38 वे ओवर में फुल लेंथ पर गेंदबाजी करवाई और अचानक से एक यॉरकर डालकर उन्होंने दिमुत करुना रतने के रूप में तीसरा बड़ा जटका श्री लंका की टीम को दिया जहां करुना रतने इस मुकाबले में 75 रंग बना कर आउट हुए अब दोस्तों श्री लंका की टीम ने अपने तीन विकेट गवा दिये थे और तीनों बल्लेबाज अपनी जिरू कर दी अब चौते दिन का मुकाबला हो और भारत की टीम पांच से कम विकेट ले ऐसा भला नहीं हो सकता लेकिन दोस्तों आज भारती के इनबाज एंजलो मैथियूज और दिनेश चांदीमल के आगे घुटने टेकते हुए नजर आए यहां पर एंजलो मैथियूज ने इस ओग दोरान अपना शतक भी पूरा कर लिया एंजलो मैथियूज रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और दूसरी तरफ दिनेश चांदीमल पूरी तरह से उनका साथ निभाते हुए स्कोर को धी में आगे बढ़ा रहे थे लेकिन दोस्तों जब आज चौते दिन का मु अगले योवर में महमत शमी को भी एक और सभलता मिल गए और दनेश चांदीमल इस मुकाबले में 47 रन बना कर आउट हो गए अब दोस्तों चौते दिन का मुकाबला तो समाप्त हो गया लेकिन अभी भी श्री लंका की टीम ने अपने पांच विकेट गवाए हैं और 260 रन बातरू बचे हुए श्री लंका को इस मैच में जीतने के लिए अब पांच वे दिन का मुकाबला अपने आप में रोमांचक हो जाएगा क्योंकि दोस्तों अगर पांच वे दिन भारत अगले पांच विकेट इन नहीं ले पाया और श्री लंका ने 260 रन बना दिये तो श्र फरास खान की बने बाजी को देखने के बाद आप क्या चाहेंगे और आप भारत ये इन बाजी को दसमें से कितने नमबर देंगे अपनी राय नीचे कॉमेंट करके जरूर बतायां और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ब नमबर